Hello everyone, welcome back to our YouTube education channel Shikshan Academy. आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड एट्थ का विकास साइंस वर्कबुक के अंदर chapter number 3 synthetic fibre and plastic के अंदर बाकी का नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हमारा जो है 7 से। तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि ये हमने फर्स्ट क्वेश्चन कर लिया था। फर्स्ट क्वेश्चन आपका 28 पेज नंबर पे है। देन हमने उसके बाद बाकी के 1 टू 4 एक, अ, वीडियो में 1 पार्ट में किया था, ठीक है। देन सेकंड पार्ट में हमने बाकी का क्वेश्चन किया था, जिसके अंदर हमने फिफ्थ एंड सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया था। अभी हमने क्या करना है, पेज नंबर 32 के ऊपर क्वेश्चन नंबर 7 से स्टार्ट कर रहे हैं। इसके पहले का वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, पार्ट 1 पार्ट 2 करके। ये पार्ट 3 हम सॉल्व करने जा रहे हैं। पार्ट 3 में हम क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9, 10 यहाँ पे देखेंगे एंड जो आपका यहाँ पे देख सकते हो एक्टिविटी है, ये भी आपका इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो, स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो फर्स्ट ऑफ ऑल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले मिलता रहे। एंड मैथमेटिक्स का भी सॉल्यूशन ऑलरेडी अपलोड है सभी चैप्टर्स का, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए 7 नंबर का क्या बोला गया है, एक्सप्लेन गिविंग साइंटिफिक रीज़न। हमें क्या करना है, साइंटिफिक रीज़न देके यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। पहला क्वेश्चन है, the clothes made from synthetic fibres are more popular than those made from natural fibre. जो क्लोथ्स बनाए जाते हैं सिंथेटिक फाइबर से वो ज़्यादा पॉपुलर होते हैं as compare to natural fibre से। इसका रीज़न हमें बताना है। So the clothes made from synthetic fibres are cheaper than those made from natural fibre. अब अगर आप सपोज कोई कपड़ा बनाते हो, कपड़े सिंथेटिक फाइबर से बनाओ और नेचुरल फाइबर से बनाओ, तो नेचुरल से बनाओगे तो ज़्यादा महंगा पड़ेंगे, और अगर आप सिंथेटिक फाइबर से बनाओगे तो क्या होंगे, आपके सस्ते पड़ेंगे। They can be woven like silk fibres and they are available in variety of colours and they are more durable and affordable than natural fibre. This is, this is the reason that's why the clothes made from synthetic fibers are more popular than those of made of natural fiber. Okay, so I think, uh, first question आपका हो गया। Now second question, we should not wear synthetic clothes while working in kitchen or laboratory. देखो, जब भी हम लेबोरेटरी में वर्क कर रहे हैं या किचन में वर्क कर रहे हैं तो हम सिंथेटिक क्लोथ्स को नहीं पहनते हैं या नहीं पहनना चाहिए। हमें कैसे नेचुरल फाइबर से बने हुए कपड़े पहनना चाहिए, उसका रीज़न क्या है। सो the reason behind this is, first of all, first one is your synthetic fibres melt very soon by heating. Okay, so at a higher temperature synthetic fibres will melt, that's why we, uh, did not wear synthetic clothes Now second reason, the fabrics melt and stick to the body of the person wearing it, so it can be disastrous. Third लिखोगे point, synthetic fibers can catch fire, therefore we should we should we should not wear synthetic fiber, uh, clothes while walking in the kitchen or in a laboratory. यहाँ पे थोड़ा सा आपको क्या करना है, करेक्शन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमने एक चीज़ मेंशन नहीं किया, नॉट वेयर आना चाहिए, और इसके अंदर क्या लिखा हुआ है आपका आधा ही। सो क्वेश्चन में ही we should not, we should यहाँ पे आपका आएगा नॉट वेयर, ठीक है, we should not, we should not wear synthetic clothes while working in the kitchen or in laboratory. Okay, next question now, question number 8। हमारा 7 में क्या था, दो ही क्वेश्चन थे। Now 8, write 2 points of different. आपको क्या करना है, डिफरेंस राइट करना है। First one is your thermoplastic and second thermosetting plastic, इन दोनों के बीच में डिफरेंस। तो देखो सिंपल दो पॉइंट ही लिखने हैं। सो फर्स्ट लिखोगे इसके अंदर this, this type of plastic have linear arrangement of units and this type of plastic have cross linked arrangement of units. Okay, first point is clear. Now second point, polythenes and PVC are example of thermoplastics and in thermosetting plastic bakelite and melamine are the example of thermosetting plastics. Okay, so question number 8 आपका कंप्लीट हो गया। इसके अंदर एक ही डिफरेंस था, thermoplastic and thermosetting plastic. Clear. Page number हमारा 32 के ऊपर हो गया। नाउ पेज नंबर 33 पे चलते हैं। ये हमारा पेज नंबर 33 है, जिसके अंदर हम देखेंगे यहाँ पे 9 नंबर का क्वेश्चन। 9 नंबर के क्वेश्चन में दो मैचिंग है, ठीक है, दो क्वेश्चन है इसके, जो कि जनरली 4 मार्क्स में आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। So match the following properly, आपको मैच करना है। यहाँ पे हमने आंसर लिख दिया है। सो देखो कॉलम ए कॉलम बी के साथ आंसर हमें यहाँ पे लिख देना। जैसे फर्स्ट यहाँ पे है तो फर्स्ट यहाँ पे देखोगे तो 1 2 3 4 है, इधर ए बी सी डी ई तक है। तो हमें बताना है 1 में कौन सा आएगा, कौन सा ऑप्शन। ओके, सो यहाँ पे आपका है पॉलिस्टर। पॉलिस्टर देखो, पॉलिस्टर किसके साथ मैच करोगे, डी के साथ। क्या है, does not get wrinkled easily. ये क्या होता है यहाँ पे, it does not get wrinkled easily, that is polyester. Now in second Teflon, Teflon का, uh, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, it is use for making non stick यहाँ पे कुकवेयर्स, ठीक है, नॉन स्टिक कुकवेयर्स बनाने के लिए हम टेफ्लॉन का यूज़ करते हैं। नाउ रेयन, रेयन किसके अंदर आएगा, मेड फ्रॉम वुड पल्प, ठीक है, आपको यहाँ पे देखना है जो सूटेबल होगा वो मैच करना है। रेयन आपको पता है वुड पल्प से, अ, सिंथे-, सिंथेसिस किया जाता है। देन नायलॉन, नायलॉन क्या है, Nylon is the, देखो अब दो ऑप्शन बचे आपके बी और ई। वूल लाइक Synthetic Fibre होते हैं, नो। देन क्या है, use for making parachutes and stockings. क्या किए जाते हैं, it is nylon is use for making parachutes and climbing ropes या स्टॉकिंग। सो आपका हो गया है फर्स्ट क्वेश्चन मैचिंग का। नाउ सेकंड मैचिंग का क्वेश्चन, सेकंड मैचिंग के क्वेश्चन में देखते हैं क्या आएगा आपका। यहाँ पे, यहाँ पे आपका दिया है column A column B, same as it is. देखो कॉटन, कॉटन में देखो क्या है, थर्मोप्लास्टिक है, नो। क्या है, mixture of polyester and wool, no. Animal fibre होता है क्या कॉटन, नो। प्लांट फाइबर होता है क्या, यस, दैट्स वाई यहाँ पे डी आया। कॉटन क्या है, प्लांट फाइबर। अब आते हैं बैकलाइट, ठीक है, बैकलाइट, बैकलाइट कैसा है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक एक्स, हमने उधर डिफरेंस में ही देखा था एग्जाम्पल में, Bakelite and melamine are the thermosetting plastic. So आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, ए आ जाएगा, इजी है। पॉलीथीन, पॉलीथीन किसका एग्जाम्पल था, थर्मोप्लास्टिक का, तो देखो ई वाला ऑप्शन आ जाएगा। नाउ सिल्क, सिल्क कैसा है तुम्हारा, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, no. Mixture of polyester and wool, no. Animal fibre, yes. Silk कैसा है, एनिमल फाइबर है, it is a type of animal fibre. So question number 9 is completed. Now 10 number, 10 number के अंदर दो क्वेश्चन हैं। Answer the following question in detail for marks each, ठीक है, 4 मार्क्स का ये बड़े क्वेश्चन है, थोड़ा डिटेल में हमें देना है आंसर। बोला गया state the characteristics of synthetic fibre, हमें Synthetic Fibre का कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है, क्या क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है, गुण धर्म बोलते हैं जिसको, quality. So first one is your synthetic fibres characteristics, they absorb less water and dry up quickly. क्या करते हैं, कम वाटर एब्जॉर्ब करते हैं, जल्दी ड्राई होते हैं, that's why. They are durable, मजबूत होते हैं, ज़्यादा टाइम तक चलते हैं। दे आर चीप, सस्ते होते हैं। दे आर रैपिडली अवेलेबल, ये जल्दी से अवेलेबल हो जाते हैं, जल्दी से बनते हैं। They are easy to maintain, maintain करना इजी रहता है। They are strong and light, कैसे होते हैं, मजबूत होते हैं और हल्के होते हैं। सातवां नंबर है आपका 7, they are not attack by micro organism. अब इसमें क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, ठीक है, दैट्स वाई यहाँ पे क्या होगा, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए 7 कैरेक्टरिस्टिक्स, आपको पॉइंट वाइज राइट कर देना है, that's it. Now second question is your, in the modern era metal is replaced by plastics, explain. क्या होगा मॉडर्न एरा में, मेटल जो होगा वो प्लास्टिक के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाएगा। दैट मीन्स मेटल की जगह पे हम ज़्यादातर देखेंगे मोस्ट ऑफ प्लास्टिक का ही यूज़ करेंगे, उसका रीज़न बताना है। तो देखो compare to metal, why, because compare to metal plastic have many more advantages, so metal is replaced by plastics. देखते हैं कौन कौन से यहाँ पे रीजन्स हैं।
या करेक्टरिस्टिक्स हैं, एडवांटेजेस हैं। सब first one, plastics are chemically inert so we can store food easily. अब क्या होता है, फूड जो होते हैं वो ज़्यादा जितने भी लगभग मोस्ट ऑफ फूड होते हैं वो प्लास्टिक के साथ रिएक्शन नहीं करते। That's why we use plastic container to store food and they are not corroded, और कॉरोडेड नहीं होंगे। They are cheaper than metals, सस्ते भी होते हैं। Plastic container seem most convenient, this is because of they are light in weight. ये भी एक रीज़न है, ठीक है, क्योंकि वो हल्के होते हैं वेट में, तो हम उसको क्या कर सकते, मतलब वो हमारे लिए और कन्वीनियंट है, कहीं भी उठा के रख सकते हैं इधर से उधर। Fourth, plastic article are available in different colour, अलग अलग कलर्स में अवेलेबल होते हैं। दे आर इजीली मोल्डेबल, ठीक है। These are the points which can be proved, which can prove that, uh, metals in modern era, metals is replaced by the plastics. So यहाँ पे हो गया। अभी हमारा क्या आता है इसके बाद, लास्ट आता है, ठीक है, पेज नंबर 34 के ऊपर। यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसमें हम क्या देखेंगे, नेक्स्ट पेज ओपन कर रहा हूँ जो कि एक्टिविटीज़ है, देख लीजिए यहाँ पे एक्टिविटीज़ में क्या दिया है, to test the strength of cotton, wool, silk and nylon thread. Cotton, wool और नायलॉन थ्रेड का तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे स्ट्रेंथ चेक करना है, कौन कितना मजबूत है। तो इस तरह से मैं आपको यहाँ पे स्लाइड घुमा दे रहा हूँ, मान लो पेज को, तो आप इस तरह से इसको राइट कर लेना है, ठीक है। कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने जैसा है नहीं। एपरेटस आपको जो क्या क्या इसमें यूज़ किए हो, जैसे कि आयरन स्टैंड है, हुक है, ओके, कॉटन थ्रेड है, वेट है, पेन है, तो ये आपको क्या करना है, एपरेटस में लिख देना है। प्रोसीजर आएगा, प्रोसीजर आपको, ठीक है, एक आपको मान लो क्या करना है, 60 सेंटीमीटर के सभी थ्रेड्स ले लेने हैं। फिर उसके बाद क्या करना है, वन बाय वन प्लेस करते जाना है और देखता जाना है कौन कित वज़न है कितना, ठीक है, बाद में यहाँ पे बता देना है। और इस तरह से आपका क्या होगा, ये कंक्लूज़न लिख देना है, आपका कंप्लीट हो जाएगा ये। ये चीज़ें अगर आप मान लो जब भी मैं चैप्टर एक्सप्लेन करूँगा तो पूरे के पूरे ये सब चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अभी WORKBOOK में आप क्या कर सकते हो, एक्टिविटीज़ को ऐसे राइट कर लीजिए। So thank you very much. अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट करेंगे। पूरा का पूरा आपका साइंस का WORKBOOK का भी सॉल्यूशन आ जाएगा चैनल पे, इसलिए चैनल पे बने रहिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और जिस भी मैथ्स का अगर आप सॉल्यूशन नहीं देखें अभी तो, तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे मैथमेटिक्स के सभी के सभी चैप्टर्स मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। So thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।